हम याकूब की पुस्तक पहले अध्याय के पद संख्या पांच से आठ तक जाएंगे। सो यदि तुम में से किसी में प्रज्ञा की कमी हो तो वह उसे परमेश्वर से मांग सकता है। वह सभी को प्रसन्नता पूर्वक उदारता के साथ देता है। बस विश्वास के साथ मांगा जाए, थोड़ा सा भी संदेह नहीं होना चाहिए, क्योंकि जिसको संदेह होता है वो सागर की उस लहर के समान है जो हवा में उठती है और थरथराती है। ये दो पंक्तियों पे फोकस करेंगे। यदि किसी में प्रज्ञा की कमी हो, यदि किसी में बुद्धि की, अब ये वो बुद्धि नहीं है जिसमें मैथ्स में आदमी स्ट्रांग हो जाता है, ये ये वो बुद्धि नहीं है जहां आप चतुर हो जाते हैं, ये वो बुद्धि है जो परमेश्वर की ओर से आता है। सबसे पहले यहां लाइफ के प्रॉब्लम के बारे में कि अगर कोई व्यक्ति प्रॉब्लम से जा रहा है, तकलीफों से जा रहा है, अब तकलीफों में आप कैसे डिफरेंशिएट करोगे कि ये तकलीफ मेरे प्रलोभन है कि ये मेरी परीक्षा है? अगर किसी के लाइफ में भी परीक्षा का समय है, परीक्षा आती है पास होने के लिए, परमेश्वर को भी आपको अगर आपकी लाइफ में ऊंचे स्तर पे लेके जाना है, आपको खरा पाना होगा। आमीन। ये, ये आत्मिक जगत के प्रोटोकॉल्स हैं। कुछ ब्लेसिंग रिलीज्ड होती है आपके टेस्ट होने पे। आमीन। अब एक व्यक्ति अगर अपनी टेस्टिंग के टाइम से जा रहा है और उसको समझ नहीं पाए, उसका रिएक्शन उस तकलीफ में बिल्कुल गलत होगा, क्योंकि उसके पास समझ नहीं है, उसके पास प्रज्ञा नहीं, उसको नहीं मालूम कि ये टेस्टिंग मेरी किस लिए आ रही है। अगर आपको मालूम चल जाए, अगर आपको वो समझ मिल जाए कि मेरे साथ जो भी हो रहा है ये टेस्ट है, आपका एटीट्यूड उस प्रॉब्लम में चेंज हो जाएगा। आमीन। आप में धीरज आ जाएगा, आप सहनशील हो जाएंगे। सहनशील क्या होते हैं? सहने की क्षमता। फिर आपके प्रेयर पॉइंट चेंज हो जाएंगे ना। अगर आप सोचेंगे टेम्पटेशन है, आप सोचेंगे ये शैतानी हरकत है, तो आप बोलेंगे प्रभु हमको इससे बाहर निकालो, प्रभु हमको शॉर्टकट दीजिए। बट आपको मालूम हो इससे होकर जाना जरूरी है मेरा आगे बढ़ने के लिए। लाइफ का ये स्टेज बहुत इंपॉर्टेंट है। आपकी प्रेयर पॉइंट चेंज हो जाएगी, आप ग्रेस मांगोगे। आमीन। परमेश्वर उन परिस्थितियों को इस्तेमाल करेंगे आपके, आपको फ्रूटफुल बनाने के लिए। आप में पेशेंस आ जाएगा, सहनशील हो जाएंगे, आप में शांति आ जाएगी। लोगों को शांति चाहिए और उसके लिए बोलते हैं प्रभु प्रॉब्लम हटा दे। अब जितने लोग यहां आए, कितने लोगों ने देखा प्रॉब्लम हटी है? <laughs> नहीं। प्रॉब्लम के बीच में पहले प्रभु आपको शांत करेंगे। लहरें समुद्र में है, बोट में नहीं है। बोट को हिलने दीजिए। अगर बोट में यीशु है तो आपको शांति रहनी चाहिए। जब आदमी को मालूम होता है कि ये मेरा टेस्ट है।
ट्रायल है, उसका एटीट्यूड उस ट्रायल में चेंज हो जाता है। किसका जॉब गया तो बेहतर आएगा। देखो, ये बात बोलना कि मेरे साथ सब ठीक है और इसको, इसकी प्रकाश ना होना, ये अलग चीज होती है। प्रभु की उपस्थिति में कुछ मरता नहीं है, मरी हुई चीजें उठ जाती है। आमीन। एक PRAYER है जो लाइफ का बहुत इंपॉर्टेंट PRAYER है। प्रभु हमको फर्क समझा दीजिए, प्रभु हमको समझ दे दीजिए, प्रभु इस सिचुएशन को हम अपने आंखों से नहीं आपकी नजरों से देखें। आप जितने चीज एंगल कैमरे का हेवन का है तो आपका पर्सपेक्टिव चेंज हो जाएगा। यूसुफ बोलता है जो मेरी बुराई के लिए सोचा परमेश्वर ने भलाई के लिए इस्तेमाल किया, कि उसका वहां से मिस्र जाना इतना इंपॉर्टेंट था। अब वो, वो जवान अगर ट्रायल में अपने कठोर हो जाता, वो कभी प्राइम मिनिस्टर नहीं बनता, उसकी लाइफ में कभी भी वो ड्रीम पूरा नहीं होता जो परमेश्वर ने उसको बचपन में दिया था। आपको कनान जाना है, उसका रास्ता कई बार निर्जन प्रदेश से, वहां अकेले में आप प्रभु पे ट्रस्ट करना सीखते हैं, आप उसके चेहरे के अभिलाषी होते हैं, क्योंकि कई बार हाथ काम नहीं करेगा। प्रभु ने बोला मेरा हाथ मत खोजो, मेरा चेहरा खोजो। अगर आप उसका चेहरा देख के जीना सीख लिए, आपकी लाइफ चेंज हो जाएगी। कोई सर्कमस्टेंसेस आपको हिला नहीं पाएगा। वो तो मेरे चेहरे के अभिलाषी हो। आप में WISDOM आएगी, आप प्रभु को देखना सीखोगे, आप में एक अंडरस्टैंडिंग आएगी, डीप अंडरस्टैंडिंग होगी, आप चीजों को एक अलग नजरिए से देख पाओगे, आप आत्मिक जगत की रियलिटी को समझ पाओगे, परमेश्वर आपके जीवन में कैसे काम कर रहे हैं आप समझ जाएंगे, आपको कौन से टाइम और सीजन में आपको मालूम चलने लगेगा। अगर तुम में से किसी में बुद्धि की कमी है, और यहां बुद्धि नहीं, समझ की कमी है, नहीं समझ नहीं, प्रज्ञा की कमी, मतलब जब हम उसके लिए एक विशेष शब्द इस्तेमाल करते हैं, क्यों करते हैं? Because ये वर्ल्डली WISDOM नहीं है, ये पढ़ाई लिखाई करके नहीं आती, ये WISDOM है वो परमेश्वर से आती है जिसने अतीत, भविष्य, वर्तमान जो सब जानता है, जिसने भविष्य को अतीत से निर्धारित कर दिया, जिसके प्लान से सब कुछ होता है, जिसकी मर्जी के बिना कुछ नहीं होता, जो स्वर्ग में सिंहासन पर बैठा है। आमीन। जो आपको पूरा पृथ्वी की शुरुआत से सब इतिहास बता देगा और यह भी बता देगा क्यों हुआ है। वो बोलता है कोई तुमको देवी देवता नहीं बता सकता, मैं बताऊंगा क्या हुआ और क्यों हुआ है। सबको मालूम है क्या हुआ, क्यों हुआ किसी को नहीं मालूम। जब आप में समझ आ जाएगी, आप बहुत सी बातों में क्यों हो रहा है आप समझ जाओगे। और देखिए पॉल की लाइफ में WISDOM कैसे काम की। पॉल PRAYER किया, प्रभु इस प्रॉब्लम को हटा लीजिए।
बाद में उसका रिस्पॉन्स क्या था? ये प्रॉब्लम मेरी भलाई के लिए, क्योंकि प्रभु बोलते हैं कि तुम्हारी कमजोरी में मेरा सामर्थ दिखेगा, या तुम्हारी कमजोरी में मेरा सामर्थ प्रदर्शित होता है। तो ये दूत शैतान का जिसको तुम हटाना चाहते हो, इसको हम आने दिए हैं ताकि हम तुमको चेक में रख सके, ये तुम्हारे पर्सनल फायदे के लिए और तुम्हारी लाइफ मेरी महिमा के लिए इस्तेमाल हो सके उसलिए। आमीन। सो उस PRAYER का रिजल्ट क्या है? एक WISDOM उस सिचुएशन को लेकर कि ठीक है, ये प्रॉब्लम के साथ हमको बढ़ना है, क्योंकि ये प्रॉब्लम गॉड के प्लान का पार्ट है, ये तकलीफ परमेश्वर की योजना का हिस्सा है। अगर किसी को वो समझ चाहिए जो परमेश्वर की ओर से आती, वो समझ एक्सेस करने का तरीका क्या है? प्रार्थना का स्थान, वो जगह आदमी जहां परमेश्वर से प्रार्थना करता है। आप ट्रायल और टेम्पटेशन में, परीक्षा में और प्रलोभन में फर्क कर सकोगे। प्रलोभन है तो जय पानी है, अगर परीक्षा है तो पास होना है। परीक्षा में करेक्टर इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में फल इंपॉर्टेंट है। आमीन। परीक्षा में धैर्य इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में पास होना इंपॉर्टेंट है। हालेलुया। क्योंकि जो खरा पाया जाता है उसको जीवन का मुकुट मिलता है। जब आपके विषय में परमेश्वर किसी बात पे घमंड करते हैं, उस विषय में आपके जीवन में टेस्टिंग होना अनिवार्य है, क्योंकि जब आप टेस्ट होंगे आपका पूरा जीवन परमेश्वर के गर्व का विषय बन जाएगा। टेस्टिंग कई बार तरीका है शैतान का मुंह बंद करने के लिए। टेस्टिंग कई बार तरीका है प्रूव करने के लिए कि परमेश्वर जो कर रहे हैं वो सही है, क्योंकि परमेश्वर जस्ट है। हमने अय्यूब के लाइफ में देखा कि शैतान बोलता है कि आप इसको ब्लेस करके रखे या आपने इसके चारों ओर एक कवरिंग रखी है, इस कारण से ये आपसे भय खाता, आराधना करता है, ये फ्री में नहीं करता है। तो पॉइंट था कि आप उसको हटा लोगे तो अय्यूब बैकस्लाइड कर जाएगा। परमेश्वर ने गर्व किया, अब किस विषय में परमेश्वर गर्व कर रहे हैं उस विषय को प्रूव कर रहे हैं। टेस्टिंग आदमी को खरा कर देती है, उसको पवित्र कर देती है, क्योंकि आपकी नजर आपको सिर्फ ब्रेक थ्रू चाहिए, परमेश्वर आपको ब्रेक करेंगे ताकि अपने काम आपके थ्रू कर सके। परमेश्वर आपकी लाइफ को ट्रांसफॉर्म, ढालना चाहते हैं ताकि अपनी योजनाओं को आपके जीवन में पूरा कर देंगे। तो कोई परीक्षा से जा रहा है, आपको क्या चाहिए? आपको परीक्षा का अंत चाहिए? नहीं, आपको WISDOM चाहिए, आपको समझदारी चाहिए, ताकि आप उस क्रूस को सही ढंग से उठा ले, आप उस तकलीफ को सही ढंग से झेल पाए, आप उसका डिजाइन समझ जाए। मैं बार बार बोलता हूं डिजाइन, क्यों? क्योंकि अगर हम परमेश्वर के काम करने के तरीके से वंचित रहेंगे, आप, आप जितना भक्त बनने की कोशिश करें, आप हमेशा गॉड के विजिटेशन, उसके प्लान, उसके पर्पस, उसकी टाइमिंग मिस कर देंगे। ये सब स्थापित होता है प्रार्थना की जगह में। आप WISDOM आपको पूछते क्यों प्रभु ये, ये कब होगा? नहीं प्रभु ये कैसे करे? आपको प्रभु इस प्रॉब्लम को हटा रहा, नहीं प्रभु ये क्यों हो रहा मेरे साथ?
मैं मतलब आपको WISDOM की एक अति उत्तम परिभाषा समझाता हूं, अति उत्तम एग्जाम्पल, प्रभु आपको समझ दे। एक आदमी की लाइफ में ये ग्रेस है कि मरों से लोगों को उठाता है, ठीक है, और उसका ट्रैक रिकॉर्ड है हंड्रेड परसेंट। पूछिए कैसे? जब भी वो कोई मरा व्यक्ति के पास होता है, वो सिर्फ ये पूछता है, प्रभु इसको आप मारे कि शैतान मारे? अगर जवाब होता है शैतान मारा है, तो वो उसको उठा देता है मरे से, क्योंकि उसमें समझ है जिसको प्रभु मारा उसको कोई नहीं उठा सकता है। जिसको प्रभु पनिश कर रहे हैं उसको कोई कंफर्ट, कहीं कंफर्ट नहीं होने देंगे प्रभु। जब प्रभु अपने बच्चों को ताड़ना देते हैं, किस लिए देते हैं? ताकि उनको प्योर कर सके, उनको विनम्र कर सके, उनको ट्रस्ट करना सिखाए, अपनी बातें सुनना सिखाए। तब आप उस प्रॉब्लम का डिजाइन समझने लगेंगे। मैं सब बोले डिजाइन, आप स्वर्ग के हाथ, परमेश्वर के हाथ उस प्रॉब्लम में देखने लगेंगे। फिर आपकी जो ड्यूटी आप उसको कर पाएंगे और जो लेसन प्रभु आपको सिखाना चाहता है आप उसको सीख पाएंगे। क्योंकि जो भी व्यक्ति प्रॉब्लम से गया, सुन लीजिए, आप प्रॉब्लम में जो सीखे आपने अच्छे टाइम में कभी नहीं सीखा। जो तकलीफों में हम सीखे कभी अच्छे समय में नहीं सीखा। वो अरबों रुपए का काम है जो आदमी तकलीफ में होता है, वो भट्टी है जहां आदमी खरा किया जाता है। हम नहीं बोल सकते प्रभु हमको तकलीफ बहुत प्यारी है, अब आपसे हमको तकलीफ दीजिए, नहीं, पर तकलीफ तो आती है ना, बुलाना नहीं पड़ता, राइट? तो उस तकलीफ में आपको ग्रेस मिल जाएगी क्योंकि आपका प्रेयर पॉइंट चेंज हो गया, आपका एटीट्यूड चेंज हो जाएगा क्योंकि आपको WISDOM मिल गई है। तो सोचिए लाइफ में बहुत सी प्रॉब्लम है, आप बचने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो आपको दी गई है ताकि आप उसको बेयर करें, ताकि आप में चेंजेस आए। वो परम प्रधान परमेश्वर अपनी योजनाओं को पूरा करने के लिए कुछ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। वो दर्द, तकलीफ, मृत्यु, अशुद्ध आत्मा, रुकावट, तूफान, बाढ़, कुछ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आपका पड़ोसी, आपका दुश्मन, टेररिस्ट, गवर्नमेंट, एक ही चीज है, सब इस्तेमाल कर सकते हैं। परमेश्वर वीक नहीं, उसके हाथ इतने छोटे नहीं है कि आपको परिस्थिति से निकाल नहीं सकते। लेकिन जिस परिस्थिति में परमेश्वर ही डाले आपको क्यों निकालेंगे? और एक बात बताइए, अगर कोई चीज टेस्ट करनी है तो क्या वो अच्छे एनवायरनमेंट में टेस्ट होती है कि बुरे एनवायरनमेंट में? गाड़ी टेस्ट होनी है तो क्रैश करके देखा जाता है। कोई भी चीज टेस्ट होती है उसके एक्सट्रीम में ले जाया जाता है, उसकी लिमिट के, कि ये कितना लोड ले सकता है। तो तुम जिस प्रलोभन में हो, परमेश्वर तुमको कभी भी उतने प्रलोभन में डालेंगे जितना तुम सहन नहीं कर सको। आमीन। तब कई लोगों का ध्यान तकलीफ से हटके ग्रेस पे जाएगा। तो बोलोगे, लोग बोलेंगे भाई आपकी तो इतनी तकलीफ है, बोलोगे लेकिन मेरे पास तो ग्रेस है। तुमको तकलीफ दिख रही है, हमको ग्रेस दिख रहा है, और वो ग्रेस सफिशिएंट है। पर्याप्त मात्रा में उस अनुग्रह को मेरे जीवन में रिलीज किया गया ताकि जो दूसरे के लिए इंपॉसिबल है मेरे लिए पॉसिबल बन जाए। मेरा फोकस तकलीफ से हटके ग्रेस पे चला जाए। जब वो बुरा टाइम आएगा, समझ आ जाएगी, आप पाप खोजोगे, आप अपने लाइफ में देखोगे क्या चीजें हैं जो परमेश्वर की नजर में सही नहीं है। देखो WISDOM ऐसी चीज है ना कि अगर लाइफ में पैसा प्रज्ञा से आया है तो जितनी बार लुट जाए वापस आ जाएगा, लेकिन अगर लाइफ में पैसा, इसलिए मैंने मीटिंग में बताया था कि जितने लोगों को लॉटरी निकली उसमें से अधिकतर लोग पूरे बर्बाद हो गए, क्योंकि पैसा प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं है। प्रभु गरीब नहीं है, प्रभु गरीब नहीं है, पैसा प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं है। अगर एक आदमी को उसके पास अगर बुद्धि है, वो ज्ञान है परमेश्वर की ओर से जो आता है, उसका पैसा कोई लूट के भी ले जाए वो वापस खड़ा कर देगा एम्पायर, because वो चीज जो उस फाइनेंस को सस्टेन करती है वो WISDOM उसके पास ऑलरेडी है। लेकिन अगर कोई लक से या किसी को लगता है हार्ड वर्क से सिर्फ बन गया, उसका जब पैसा जाएगा दोबारा कभी खड़ा नहीं कर पाएगा। तो प्रिंसिपल चीज क्या है? WISDOM, कि प्रभु मुझे WISDOM दीजिए। सो किसको भी चाहिए वो एक PRAYER पॉइंट बन जाएगा, वो एवरीडे PRAYER पॉइंट बन जाएगा। मैं कैसे करूं प्रभु मुझे समझ दीजिए, मैं बच्चे कैसे रेज करूं, मैं सेवा कैसे करूं, मैं काम कैसे करूं, मैं चीजों को बैलेंस कैसे करूं, प्रभु इस मुसीबत में मुझे समझाइए मेरा रिएक्शन क्या होना चाहिए, प्रभु वो रिलेशनशिप इतना स्ट्रेस दे रहा है, मैं कैसे रिएक्ट करूं। Because कोई भी व्यक्ति अगर प्रॉब्लम से गलत वे में अगर रिएक्ट करता है तो पहला गलत वे क्या है? कंप्लेन, बड़बड़ाना। अब इज़राइल जब निर्जन प्रदेश में था और प्रभु उस हेरोब में उस पर्वत पर प्रकट होते, तो कोई भी डर के वहां नहीं चढ़ता है। मूसा बोलते हैं डरो मत, तुम्हारा परमेश्वर तुमको टेस्ट कर रहा है, यहोवा तुमको टेस्ट कर रहे है, लेकिन कोई भी डर से ऊपर नहीं गया। अब वहां जाने का शॉर्टकट था, लेकिन प्रभु उनको शॉर्टकट से नहीं लेके गए। इसलिए फर्क है सीढ़ी और एस्केलेटर में। जो वो सीढ़ी या लिफ्ट से आप जाएंगे ना, लेवल चेंज हो जाएगा, करेक्टर चेंज नहीं होगा। जब आप सीढ़ी चढ़ के जाएंगे खाली लेवल चेंज नहीं होगा, साथ में करेक्टर भी चेंज होता रहेगा। ये ट्राइड एंड टेस्टेड लोग हैं। जितने लोग अप्रूव्ड लोग हैं उनकी लाइफ में स्पेशल ब्लेसिंग होती है। जितने खरे पाए जाते हैं उनके सिर पे वो ताज रखा जाता है। फिर ये जब निर्जन प्रदेश में गए, ये सब कंप्लेन करने लग गए। कंप्लेन और मरमरिंग, बड़बड़ाना। अगर प्रभु आपका चरवाहा है और आप कंप्लेन करते हैं, इसका मतलब आपको उस पर कोई ट्रस्ट नहीं है। और इसीलिए वो लोग की जर्नी और डिफिकल्ट हो गई, और लंबी हो गई, और पेनफुल हो गई। जहां लाइफ आनी थी वहां डेथ आ गई, जहां ब्लेसिंग आनी थी वहां वो सारी पीढ़ी उस जगह खत्म हो गई। क्यों? अगर उनको समझ में आता कि ये जर्नी निर्जन प्रदेश से इसलिए कि हम प्रभु पे ट्रस्ट करें, जो हमको लेके चला है वो हमको अपनी मंजिल तक लेके पहुंचाएगा। आमीन।
बट वो ऐसे ऐसे ढीठ लोग थे कि वो तो कंफर्टेबल थे, पीछे भी चले जाते, वो प्रभु के बिना आगे जाने में भी रेडी थे, वो प्रभु को छोड़ने के लिए तो रेडी थे। लेकिन प्रॉब्लम यही है ना, प्रभु नहीं छोड़ते। प्रभु ने अब्राहम को वादा किया था। हम लोग अनफेथफुल हैं तो भी परमेश्वर फेथफुल हैं। आमीन। 400 साल बीत गए, परमेश्वर की याददाश्त कम नहीं हुई। कोई मैटर पुराना हो जाता है, हम लोग भूल जाते हैं ना। आपको किसी को पैसे देने लौटाने हैं, वो आपको बहुत दिन से बोला नहीं, आपको लगा चलो भूल गया, आप बोले चलो भूल गए ठीक है, वो बात खत्म हो गई। परमेश्वर भूलते नहीं है, परमेश्वर त्यागते नहीं है। आमीन। वो फेथफुल है। ये इतने फेथलेस लोग थे कि आप सोचिए, ये बीच रास्ते में इनको मिस्र याद आ रहा था, ये पीछे जा सकते थे। प्रभु इनको ऑप्शन दिए, एंजल ले लो, ये एंजल के साथ आगे भी जा सकते थे। जब मूसा पहाड़ पे था, इन्होंने एक बैल बना ली सोने की, ये प्रभु के बिना वहां भी रह सकते थे, ये प्रभु के बिना पीछे जा सकते थे, ये प्रभु के बिना आगे भी जा सकते थे, लेकिन प्रभु इनको लेके जाना चाहते थे। और मूसा ने इनको बोला था प्रभु तुमको टेस्ट कर रहे हैं, लेकिन ये अपने टेस्ट को एक टेम्पटेशन समझने लगे। और क्या हो गया, कंप्लेनिंग, मरमरिंग। कितने लोग जो बैकस्लाइड करते हैं, प्रॉब्लम ये है ना कि अगर, अगर आपके साथ सब ठीक चल रहा है और आप चर्च में बैठे हैं, आप प्रभु की चीजों को कर रहे हैं, ये कोई भी कर सकता है। वर्शिपर वो है जो प्रभु के पास इसलिए है कि प्रभु कौन है। तो कई जगह जॉब चला जाएगा, आधे लोग बैकस्लाइड हो जाएंगे, घर में प्रॉब्लम हो जाएगा, आधे लोग ऐसे ही कड़वे हो जाएंगे। तुमसे कितना प्यारा, तुम्हारे हाथ का सामान ले लो, मालूम चल जाएगा ना। तो जो रह जाएंगे वो वर्शिपर है, वो परमेश्वर के पास किसी और रीजन से है, वो इसलिए है कि परमेश्वर ने उनके आत्मा में कोई काम किया, अपने आप को प्रकट किया है। Because अगर ये कंप्लेनिंग और बर्बरिक बंद नहीं होती, क्या होता है, रेबेलियन। नेक्स्ट होता है आदमी रेबेल हो जाता है। आप बोलोगे नहीं हम अपने हिसाब से करेंगे, परमेश्वर से नहीं होगा, वो नहीं, वो इंटरेस्टेड नहीं है, वो सुन नहीं रहे। और उससे क्या होगा, जो वैल्यूबल ब्लेसिंग्स आपके पास आ सकती थी अगर आप पास हो जाते, because जो भी टेस्ट से जाएगा, सुन लो डबल ब्लेसिंग आ रही है, तुम्हारी दूसरी बारिश बेहतर होगी, तुम्हारा आने वाला समय बेहतर होगा पिछले से। प्रभु तुम्हारी लाइफ को ऐसा टेस्ट कर लेंगे। अब तो किसी ने कहा एक बार लाइफ में सब कुछ खोना जरूरी है, मालूम चलने के लिए कौन तुम्हारे साथ है कौन तुम्हारे साथ नहीं है। जब टेस्टिंग आती है लोगों को असली चेहरे दिखते हैं। अब प्रभु सोचिए, प्रभु नहीं चाहते कुछ लोग आपके साथ आगे की जर्नी जाए। जब आपको तकलीफ में डालते हैं, आपके अगल बगल बहुत से आपसे छिपता हो जाते हैं, निराश हो जाते हैं, वो आपकी लाइफ को क्वेश्चन करने लगते हैं। आप लोगों को वैसे देख पाते हो जैसे वो है, अच्छे समय में नहीं दिखता कोई ऐसे। बोलो प्रभु अच्छे हैं, लेकिन बुरी चीज भी करते हैं जो आपके हिसाब से बुरी है, और उसमें भी अच्छा ही निकाल लेते हैं। ये गाना कि सबसे ऊंचे सिंहासन पर विराजमान होकर रहने वाले, और ये समझना कि परमेश्वर से लड़ते नहीं है, परमेश्वर के सामने विनम्र होते, तब ग्रेस मिलती है। आमीन। ये हम लोग को खाली कोई मर जाए तभी नहीं समझना है कि परमेश्वर की इच्छा क्या कि कुछ नहीं हो सकता। जीते जी सीखना है कि वो हम्बल को ग्रेस देते हैं। आमीन। सो अगर कोई परिस्थिति जो आपको तोड़ के आपको विनम्र कर दे, वो आपकी लाइफ में सबसे खुशखबरी है। अगर कोई सर्कमस्टेंसेस आपको विनम्र कर दे, आप उठने के लिए तैयार है, फिर फेवर अट्रैक्ट कर लेगा। लेकिन देखो ना, लोग वो कहावत रस्सी जल गई बल नहीं टूटा। एक आदमी अपने प्रॉब्लम से कैसे रिएक्ट कर रहा है, अपने बुरे टाइम से दिखाता ना कि एक्चुअल में अंदर क्या है उस आदमी के। ये आठ दिन की सफर, ग्यारह दिन का सफर चालीस साल का बन जाएगा और लोग अपनी कठोरता में मर जाएंगे। मेरा सवाल है, क्या तकलीफें आपको विनम्र कर रही है? आपको प्रार्थना करना सिखा रही है? क्या आपको उसके सामने क्या बोलना है ये सोचने पे मजबूर कर रही है? Because prayer, कई लोग के रैश प्रेयर्स होते हैं। जब आदमी टूटता उसके PRAYER पॉइंट्स बदल जाते हैं, उसके प्रार्थना करने का तरीका बदल जाता है, परमेश्वर पर उसकी निर्भरता बदल जाती है, अपने ऊपर उसका भरोसा टूट जाता है। जब ये सारी चीजें क्रम से आने लगती है जीवन में, हो आपको ऊपर जाने से कोई नहीं रोक सकता। तो जब लोग कंप्लेन करेंगे, मरमर करेंगे, बाइबल में लिखा है do everything without complaining and murmuring. निर्जन प्रदेश में नाश क्यों गए? वो कंप्लेन्स के कारण। वो प्रभु पे, वो वो यहोवा पे ट्रस्ट नहीं करते। जब तुम PRAYER करते हो और फिर तुम ट्रस्ट नहीं करते हो, तुम्हारा PRAYER बेकार है। हम लोग के बीच में कंप्लेनर नहीं हो, हम लोग के बीच में वर्शिपर्स हो, नया गीत गा के प्रभु को महिमा देने वाले लोग हो। आप जब आत्मा में वर्शिप करोगे, एंजल्स भी आके सुनने की कोशिश करेंगे, वो भी साथ आके आराधना करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि आपको कुछ ऐसा मालूम है जो दूसरे नहीं जानते, दूसरे प्रॉब्लम देख रहे, आपको परमेश्वर दिख रहे जो सिंहासन पर विराजमान है। क्योंकि अगर उस कंप्लेनिंग एटीट्यूड से आप डील नहीं करेंगे, नेक्स्ट होगा रेबेलियन, और फिर आप वो सारे बेनिफिट्स लूज कर देंगे। देखिए, मेरी दुआ हम में से किसी को नहीं गाना पड़ेगा कोई लौटा दे मेरे बीते हुए दिन, because जो लेसन आप नहीं सीखेंगे आज, वो कल रिपीट होगा। सेवा में आने से पहले आदमी जिस जगह नहीं टूटता, वो उसकी अच्छी भली सेवा लुट जाएगी उसी एक बंधन के कारण। कई बार शैतान बोलता है ठीक है इसको आगे बढ़ने दो, अभी डील नहीं करेंगे, जब इसकी लाइफ का इन्फ्लुएंस बढ़ जाएगा तब हम इससे डील करेंगे, क्योंकि हम जानते हैं एक कमजोरी है जिससे डील नहीं हुआ है। इसलिए परमेश्वर लोगों को तैयार करते हैं, परमेश्वर अपने लोगों को खड़ा करते हैं, परमेश्वर अपने लोगों के प्रति गर्व रखते हैं, वो उनको प्रूव करते हैं। जब कंप्लेनिंग एटीट्यूड रेबेलियन को जन्म देगा, रेबेलियन होने से आदमी, और कितने लोग हैं उनकी टेंडेंसी है, आएंगे छह महीना रहेंगे, बैक स्लाइड करेंगे, दो साल बाद आएंगे, फिर वो रिपीट करेंगे, फिर छह महीने के लिए आए, फिर थोड़े दिन वैसे ही रहेंगे, फिर चीजें जब उनके हिसाब से, आपको चुड़ैल बनना है, आपको चीजें कंट्रोल में चाहिए, आपको चाहिए दुनिया आपके हिसाब से चले, कुछ नहीं चलेगा आपके हिसाब से। इनफैक्ट आप प्रभु को जितना जानेंगे उतना पहले आपको विनम्र किया जाएगा, ये दिखाने के लिए कि सिंहासन पे एक जन विराजमान है, उस पर भरोसा करना सीखो। और जनरल टेंडेंसी क्या है, जितने लोग जादू टोना, काला जादू, एस्ट्रोलॉजी, इन सबको लाइफ कंट्रोल करनी है। एक वर्शिपर को लाइफ कंट्रोल नहीं करनी, उसको समझना है कि परमेश्वर के हाथों में सब कुछ है। ये, ये प्रकाशना, ये समझ है। कोई मेरे प्राण मुझसे नहीं लेता, मैं खुद देता हूं, किसी की ताकत नहीं हमसे ले ले। प्रभु बोल रहे तुमको देख रहे हैं क्रूस में कोई निर्बल होकर मर गया, नहीं नहीं नहीं, ये मेरा प्लान है, हम खुद दे रहे हैं अपने आप को। हमको चाहिए लाइफ कंट्रोल में नहीं। जिसको लाइफ कंट्रोल में चाहिए, आप PRAYER क्यों करोगे? आप जादू तो ना करोगे। PRAYER तो वो करेगा जिसको मालूम है सब किसके कंट्रोल में, वो उससे दुआएं करेगा। आमीन। पहला, आपका PRAYER का लाइफस्टाइल आ जाए, because वो PRAYER सिग्निफाई करेगा आपका ट्रस्ट परमेश्वर पर। आप क्या कर सकते हो लाइफ इसके बारे में नहीं है, वो आपके द्वारा क्या करना चाहता है उसके बारे में। और अगर परमेश्वर आपके द्वारा कुछ करना चाहते हैं, आप बी रेस्ट एश्योर्ड, प्रभु आपको इतना तोड़ेंगे ताकि आप नहीं दिखे, जो भी दिखे वो सिर्फ परमेश्वर दिखे आपके जीवन में। तो अब मैं सिस्टम समझाता हूं, और बड़ी खुशी की बात है, अगर आप यहाँ कलीसिया में, मिनिस्ट्री में कहीं भी जुड़े तो पहला रिएक्शन होगा आप आत्मा से भर जाएंगे, आप, आपको बहुत आनंद आ जाएगा। लेकिन उसके बाद जो आ रहा है वो आपको नहीं मालूम। मैं डरा नहीं रहा हूं, because next यही आपको लगता है कि आत्मा आएगा आप सुपरमैन बन जाओगे, कुछ नहीं होगा। जब आप प्रभु से प्यार करने लगोगे, नेक्स्ट आपको ये दिखाया जाएगा कि आपके कंट्रोल में कुछ नहीं है। कितने लोग उस दौर से जा चुके हैं, कुछ लोग अभी जा रहे हैं, आपके हाथ में कुछ नहीं है। और आपको अलादीन का चिराग चाहिए। बहुत से लोगों को अलादीन का चिराग चाहिए, उनको प्रभु नहीं चाहिए। प्रभु आपके जीवन को रगड़ के रूप देंगे। तो ईमानदारी से बताइए, हमको यही चाहिए ना लाइफ कंट्रोल में हो। And that is the first lesson प्रभु सिखाते हैं कि तुम्हारे हाथ में कुछ नहीं है, सब मेरे हाथ में। कितना सुंदर लेसन है। प्रभु ने प्रीच नहीं किया कि पतरस अपने पाप से फिरो। प्रभु ने उसको कोई पाप उसके नहीं बताया। प्रभु ने सिर्फ उसको बताया मछली कहाँ है। एक बढ़ई का बेटा मछुआरे को बता रहा है मछली कहाँ है। अब बोलो तुम्हारे फेलियर का रीजन, उसके फेलियर का रीजन बता रहे। फेलियर इसलिए नहीं कि तुम मछली पकड़ नहीं सकते, फेलियर इसलिए नहीं कि तालाब में मछली नहीं है, फेलियर इसलिए है कि तुमसे बड़ा कोई तुम्हारे जीवन में आ गया है और वो तुमको यहां फेल करेगा ताकि तुम वहां पास हो जाओ जहां वो तुमको ले जाना चाहता है। I mean, पतरस तो रोज मछली पकड़ता था, क्या प्रॉब्लम थी? उस दिन क्यों नहीं पकड़ा? क्योंकि उस दिन प्रभु यीशु वहां आए, उसको दिखाने के लिए तुमसे बड़ा कोई है। और उस एक एक्शन में पतरस बोलता है प्रभु हमसे दूर हो, पापी है। क्योंकि जब नाव सही हो, जब जाल सही हो और मछली पकड़ना आता है और मछली नहीं मिले तो क्या होता है उसमें? क्या चाहिए? जीसस चाहिए। प्रभु वहां प्रकट करते अपना इरादा।
क्या? कि मैं तुमको मनुष्यों का मछुआरा बनाऊंगा। तो अपनी वर्ल्डली ट्रेनिंग से मनुष्य को नहीं पकड़ सकते। मानव पुत्र बताएगा मछली कहाँ है, उसकी आज्ञा पालन करोगे तब लाइफ में आशीष है, नहीं तो अपने टैलेंट से, अपनी बुद्धि से, अपने श्रम से कहीं नहीं पहुंचोगे। दुनिया में पहुंच जाओगे। अब प्रॉब्लम यही है, लोग चर्च और वर्ल्ड में फर्क नहीं समझते। जब आप दुनिया में थे आप बहुत कुछ हासिल कर सकते हो प्रभु के बिना, लेकिन फिर भी आप नरक ही जा रहे हो। जब आप प्रभु के हो, आपकी सारी आशीषें प्रभु में पड़ी है। जाओ, बड़ा भी बनना है दुनिया में जाओ, क्या प्रॉब्लम है? यहां तो प्रभु दही बड़ा बना देंगे। यहां प्रभु दिखाएंगे कि तुम, कई बार दिखाएंगे आदमी कितने, उसमें कितनी इनेबिलिटी है, तब तुम पूछोगे ये कैसे होगा, तब प्रभु समझाएंगे ना तो बल से ना शक्ति से, पर मेरी आत्मा के द्वारा। और फिर हम शॉर्ट साइटेड हो जाते हैं। शॉर्ट साइटेड का मतलब कि वो सिर्फ वर्तमान को देख रहा है, अभी की प्रॉब्लम देख रहा है, लॉन्ग साइटेड नहीं है, फोर साइट नहीं है। जब WISDOM आती है आदमी फोर साइट हो जाता है। आदमी की इटर्निटी को आदमी सामने रखता है, अनंत जीवन को सामने रखता है, सोचने का तरीका बदल जाता है। सो WISDOM एक PRAYER पॉइंट है, WISDOM डेली का एक PRAYER पॉइंट है। WISDOM प्रिंसिपल चीज है जो हमको चाहिए। और प्रभु का वचन बोल रहा है अगर किसी को नहीं मालूम वो प्रभु से मांगे। अगर किसी में बुद्धि की कमी है, अगर किसी में समझ की कमी है, प्रभु से मांगे कि प्रभु इस सिचुएशन में मैं क्या करूं। इसको PRAYER पॉइंट बनाया, प्रभु हमको समझ चाहिए, जनरल WISDOM नहीं, इस पर्टिकुलर केस में क्या WISDOM होगी। मतलब आप एक बार में इसको नहीं मांग सकते। ये प्रार्थना का तरीका, इसलिए कई लोग प्रार्थना करते हैं, आपको, आप परमेश्वर से प्रार्थना नहीं कर रहे, खाली परमेश्वर से बात नहीं कर रहे, परमेश्वर के साथ बात कर रहे हैं, क्योंकि WISDOM रिस्पॉन्स है PRAYER का। आमीन। तो आपकी लाइफ में आप राज करेंगे अगर आप PRAYER का आंसर देखेंगे तो, अगर आपको एक्सेस मिल जाएगा परमेश्वर की आवाज का तो। आपने अगर परमेश्वर की आवाज नहीं सुनी तो आपको नहीं मालूम कि परमेश्वर कैसे बात करते हैं। जब परमेश्वर रिप्लाई करते वो WISDOM है। जब प्रभु रिप्लाई करेंगे, आप जो सोचते हैं जवाब उससे बिल्कुल हटके आएगा, क्योंकि प्रभु बोलते हैं मेरी सोच और तुम्हारी सोच एक जैसी नहीं है। कई लोग प्रार्थना करते हैं, ठीक है, प्रार्थना करते हैं, लेकिन आप तो आंसर के लिए वेट ही नहीं किए। प्रभु आपके हिसाब से नहीं बोलते। कई बार आपने प्रार्थना करना चालू किए, आंसर बहुत दिनों बाद आता है, बट कोई वेट करना सीखेगा जब PRAYER में, जब प्रभु वो जब तक नहीं बोलते। प्रभु का वो एक वर्ड, वो एक लाइन आपकी लाइफ को हमेशा के लिए चेंज कर देगी। आप इस सिचुएशन को कैसे देख रहे हैं वो हमेशा के लिए चेंज हो जाएगा। अगर आप रुक गए प्रभु के बोलने से पहले, आपने प्रार्थना छोड़ दी, आप प्रभु को बोलते हुए नहीं सुनेंगे। तो PRAYER में WISDOM कैसे एक्सेस करना है? जब आप प्रार्थना का, प्रार्थना में परमेश्वर की आवाज सुनना चालू कर देते हैं। इसलिए जब किसी की PRAYER लाइफ में रुकावट है, वो तुम्हारा WISDOM एक्सेस करने में रुकावट है, वो तुम्हारा परमेश्वर की आवाज सुनने में रुकावट है। मैं सीरियसली बोल रहा हूं, आप जब प्रार्थना करने लगेंगे आपको मालूम चलेगा शैतान को कि बिल्कुल पसंद नहीं है प्रार्थना करना। और हमको तो लाइफ में वही करनी है जो शैतान को पसंद नहीं है। हमें तो लाइफ का ऑब्जेक्टिव ही वही है, वो करो जो उसको पसंद नहीं है और वो करो जो परमेश्वर को पसंद है। प्रार्थना रोकने के लिए इतनी साजिशें होती हैं, इतने तमाशे होते हैं, इतनी लड़ाइयां होती है, इतने डिस्ट्रैक्शन होते हैं, इतने डीमंस रिलीज किए जाते हैं, इतने लोगों को लड़ाया जाता है ताकि वो प्रार्थना नहीं कर सके। क्योंकि जब प्रार्थना करते हैं आप परमेश्वर की WISDOM को एक्सेस कर सकते हैं। वो WISDOM क्या है? PRAYER में परमेश्वर का रिस्पॉन्स, क्योंकि परमेश्वर की आवाज जीवन को कंप्लीटली बदल देगी। उसकी आवाज में सामर्थ्य है आपके जीवन को पकड़ के रखने का। उसकी आवाज में क्रिएटिव पावर है आपकी लाइफ को वापस स्टैब्लिश करने का। मूसा 40 दिन 40 रात वेट करता है प्रभु के बोलने के लिए। इसलिए prayer watch, pray and watch. जो चौकीदार को आप देखेंगे वो रात भर वॉच करता रहता है जब तक सुबह नहीं हो जाए। आपको भी प्रे एंड वॉच करना जब तक आपके जीवन में सुबह नहीं हो जाए, जब तक आपको जो WISDOM चाहिए, आपको जो वर्ड चाहिए, आपको जो परमेश्वर का, परमेश्वर की आवाज सुननी है, वो जब तक नहीं आ जाए, आपके लाइफ में PRAYER का कल्चर होना चाहिए। और वो कल्चर वेटिंग कल्चर से दिखता है कि आपने खाली बोला नहीं है, आप सुनने के लिए वेट कर रहे हो। आपकी PRAYER खत्म नहीं है जब तक रिस्पॉन्स नहीं आया। अब प्रभु से हम बहुत बात करते हैं, आपको कितना बात करते हैं हमको मतलब नहीं, प्रभु आपसे बात करते हैं, that is important. Because जब प्रभु बात करते हैं वो WISDOM है, वो लाइफ का ग्रेटेस्ट इंश्योरेंस है कि प्रभु बात करते हैं। वो प्रूफ है कि आपकी नाव डूब नहीं सकती, वो प्रूफ है कि परिस्थिति आपको दबा नहीं सकती, वो प्रूफ है कि आप जिस चीज से भी जा रहे हैं आप जय पाएंगे। बोले क्यों? बोले प्रभु बात करते हैं। आमीन। कोई प्रॉब्लम से जा रहा है, कोई तकलीफ से जा रहा है, कोई घटी से जा रहा है, परेशानी से जा रहा है, कोई अंधकार से जा रहा है, अगर आपके पास ये प्रूफ है कि प्रभु आपसे बात करते हैं, वो आपका एंड नहीं है, वो सिर्फ एक फेज है। क्योंकि जब आप आवाज सुनेंगे वो WISDOM आपकी लाइफ में रिलीज की जाएगी जो परमेश्वर की ओर से आ रही है। आमीन। तो खाली प्रार्थना करना नहीं सीखना, प्रार्थना में वेट करना सीखना है। मांगते जब हम तो उदारता से देता है, वो परमेश्वर की आवाज आपकी लाइफ का प्रोग्राम बन जाएगा। प्रोग्राम सुनिए, अगर एक तो अच्छा ठीक है, आप कितने लोगों के बगल में, अपने बगल वाले को बोलो तुम्हारा सपना पूरा नहीं होगा, बुरा वाला सपने तो अगर बुरे वाले पूरे हो गए तो आप बोले मेरे सपने पूरे बुरे वाले हो गए तो।
सपना एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। जब शैतान बात करता है एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। शैतान की आवाज सुन के बहुत लोग सुसाइड कर चुके हैं। शैतान की आवाज सुन के बहुत लाइफ डिस्ट्रॉय हो चुके, बहुत लोग बैकस्लाइड हो चुके हैं। वो प्रोग्राम करता है लाइफ को। वैसे ही परमेश्वर की आवाज एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। आपकी लाइफ को डेस्टिनी के लिए सेट कर देंगे परमेश्वर। हालेलुया। अगर आप उसकी आवाज सुन पाए, वचन कहता है यशायाह 30:21 में, तुम एक आवाज सुनोगे, टर्न करो। सही समय में तुम एक आवाज सुनोगे कहां तुमको लाइफ में टर्न करना है। तो फोकस PRAYER का खाली PRAYER नहीं है, PRAYER का फोकस है कि परमेश्वर की आवाज सुनना है और वेट करना सीखना है परमेश्वर का। जब आप किसी भी आदमी को देखोगे कि सब कुछ उसके लिए काम करता है, इसका मतलब है उस आदमी ने परमेश्वर की आवाज एक्यूरेटली सुनना सीखा है। जब तक परमेश्वर बात नहीं करे हिले मत। आमीन। क्योंकि वो वर्ड नहीं है, वो WISDOM है, वो पावर है, वो लाइफ है। आमीन। उसमें क्रिएटिव फोर्स है, उसमें लाइफ चेंजिंग पावर है। वो वर्ड सुन के कोई लाइफ सेम नहीं रह सकती। आमीन। मेरे अपने लाइफ में अद्भुत तरीके से परमेश्वर जितनी बार बात की है, लाइफ सेम नहीं रही है। आमीन। अगर आप परमेश्वर की आवाज का एक्सेस कर लेंगे, सो PRAYER, PRAYER वो प्रिविलेज है सेंट्स का जहां गॉड की वॉइस को एक्सेस किया जाता है। प्लीज ये बोस्ट मत करें कि आप PRAYER करते हैं। आप बताइए क्या आपके पास परमेश्वर की आवाज का एक्सेस है? नहीं है, क्योंकि इंपेशेंट लोग PRAYER नहीं कर पाएंगे, फ्रस्ट्रेटेड लोग PRAYER नहीं कर पाएंगे, शॉर्ट टेम्पर्ड लोग PRAYER नहीं कर पाएंगे। अगर PRAYER करना है तो पहले परमेश्वर के चरित्र से वाकिफ होना है। आप किसी बड़े आदमी के साथ जाओगे, पास जाओगे, आप रिसेप्शन में गए, आपको असिस्टेंट बोलेगी वेट करिए। आप जानते हैं हम कौन है, कब से खड़े हैं, कब से इंतजार कर रहे हैं। आप किसको अप्रोच कर रहे हैं? परम प्रधान परमेश्वर को, जो घड़ी नहीं पहनते, लेकिन टाइमिंग परफेक्ट है। आमीन। टाइमिंग परफेक्ट है। जब आपका वो ब्रेक थ्रू आएगा, आप बोलेंगे लॉर्ड टाइमिंग आपकी परफेक्ट है। आमीन। आपको लगेगा आप, आप मरे भी तो कहां <laughs> मरे, आप अपनी प्रॉब्लम में मर गए, अभी तक जिंदा है ना, तो मरने आपको नहीं देंगे। लेकिन चेंज तब आएगा जब वॉइस आएगी, जब WISDOM आ जाएगी। तो आज क्या मन बनाना है हमको? PRAYER में परमेश्वर की आवाज को सिक्योर करना है, उसको एक्सेस करना है। कैसे कर पाओगे? अगर आपको PRAYER का मतलब PRAYER है two way communication, prayer need है, कार्डिनल नेसेसिटी है लाइफ की। डैनियल लॉ आने के बाद भी दिन में 3 बार PRAYER कर रहा है।
तभी तो वो वहां बैठा है जहां बहुत लोग बैठ नहीं सकते, तभी तो जादूगरों का बाप है वो, तभी तो उसको जो चाहिए मिल जाता है। तभी तो वो ऐसा नहीं कि ना PRAYER कर, रात को वो चारों PRAYER करके वेट करते हैं, तब उसको परमेश्वर वो रिवील करते हैं ड्रीम। आमीन। तो आपको PRAYER सिर्फ घड़ी देख के इसलिए नहीं करना कि देखो हमने इतना देर PRAYER कर ली। आपको PRAYER में एक वेटिंग कल्चर बनाना है, क्योंकि धन्य है वो जो उसका इंतजार करते हैं, जन उसको वेट करना सीखते हैं। आमीन। इम्पेशेंट लोग प्रभु की इच्छा अपने जीवन में पूरा होते नहीं देखते। पेशेंस, PRAYER पेशेंस लेके आता है। आपको मालूम है जवाब आना है, लेकिन आप वेट करोगे, आप घंटों PRAYER करोगे, प्रभु की उपस्थिति में वेट करना जब सीखोगे। आमीन। कुछ लोग हिलते नहीं जब तक प्रभु नहीं बोलते, कुछ लोग हिलते रहते जब तक डांट नहीं आ जाए। ऐसा बोलो मैं वेट करूंगा। जब आप वेट करना सीखेंगे आपकी लाइफ में एरर बहुत कम हो जाएंगे। आमीन। गलतियां आपकी लाइफ में बहुत कम हो जाएगी क्योंकि आपने प्रभु से सुना है। ग्रेटनेस आपकी लाइफ में दिखने लगेगी, महानता दिखने लगेगी आपकी लाइफ में, आपसे बड़ा कुछ दिखने लग जाएगा। लोग खोजने लगेंगे आपके पावर का सीक्रेट क्या है। आपके पास एक्सेस है गॉड के वॉइस का। आमीन। ये PRAYER का प्रिविलेज है कि आदमी परमेश्वर की WISDOM को एक्सेस करना चाहता है। आप बंधन तोड़ दोगे, आप पीछे घूम के फिर देखोगे नहीं। क्यों? आप एक ऐसे डायमेंशन में, क्योंकि जब प्रभु की आवाज है, प्रभु की आवाज सुन के लाइफ सेम नहीं रह सकती। वो यहोवा की वाणी है, वो आवाज लाइफ में फ्रूट्स लेके आएगी। तो सवाल, आप कितने काम उसकी आवाज सुन के कर रहे हो? ऑब्वियसली आवाज सुनने के बहुत से तरीके, आपके मन में प्रश्न हो, आप जो सुन, जो बात हो, आप चर्च में आओगे प्रभु आपसे वही बात कर रहे हैं, प्रभु अपने वचनों से आपसे बात कर रहे हैं। प्रभु के वॉइस एक्सेस करने के बहुत से तरीके, बट जब आदमी WISDOM प्रभु से मांगता है या आदमी प्रार्थना करता है, प्रार्थना का एंड क्या है कि परमेश्वर रिस्पॉन्ड किए। आमीन। हायर डायमेंशन में एंटर करना एक ब्लेसिंग है। आप अपने कल में राज करेंगे अगर आप आज प्रभु की आवाज सुनेंगे तो। आमीन। अच्छा, आप में से किसी को निर्जन प्रदेश पसंद है? पसंद है। आत्मा यीशु को निर्जन प्रदेश लेके गया। निर्जन प्रदेश में जाके प्रभु आत्मा आवाज नहीं सुने, आत्मा की अगुवाई में निर्जन प्रदेश के लिए प्रभु ने मीटिंग सेट की, बोले तुम्हारी मिनिस्ट्री चालू करने से पहले यह आदमी तुमको टेस्ट करना चाहता है। पॉल को वो पकड़ लिए, पकड़ के उसको बांध दिए, बांध के उसको मारना चाहते हैं, लेकिन बार बार उसको कौन बचाता है? WISDOM. बोलता हम सीजर के पास जाएंगे। फिर एक बार जब अटक जाता है, फरीसी और सदूकियों को आपस में लड़ा देता है। WISDOM. जब उसको लोग मारना चाहते हैं, उसके पास खबर रहती है, उसको मालूम है कैसे डील करना है, उसको वहां से जो सूबेदार होता है बचा के ले जाता है। फिर अब जो समुद्र में सामर्थ्य है वो बोलता है हम इसको खा जाएंगे, लेकिन प्रभु आके उसको बोलते हैं कि तुम मरोगे नहीं, तुम्हारा आगे जाना अवश्य है। जब आप परमेश्वर की आवाज को एक्सेस कर लेते हैं, कोई तूफान आपको नहीं मार सकता। एक अंधे आदमी के लिए तो सभी आवाज है, जो गाड़ी उसको घर लेके जाएगी उसको उससे भी डर लग रहा है कि ये, और वो उसी गाड़ी से मर जाएगा। एक अंधे आदमी के लिए जहां भाग्य बनना है ना, जो गाड़ी भाग्य तक लेके जाएगी वो उसी गाड़ी से कुचल जाएगा, क्योंकि उसको खाली आवाजें आ रही है। सही गाड़ी की आवाज सुन के भी वो पैनिक करेगा, कहीं ये मेरी तरफ तो नहीं आ रही, तुम्हारी तरफ नहीं आ रही, तुम्हारे लिए आ रही है। तो अगर आप अंधे जैसे जिएंगे तो जो आपकी ब्लेसिंग की चीज है वही आपको मार देगी, आप उसमें फर्क नहीं कर पाएंगे। देखिए सुनिए बात सुनिए, मैं कल परसों किसी को समझा रहा था, कई लोगों को डेथ आती है लेकिन उनको डेथ को चीट करना आता है। कई लोगों को मारने की साजिश होती है लेकिन उनको डेथ को कैसे चीट करना वो आता है। तो आप एक काम आज निर्णय ले सकते हैं कि हम अपने प्रीस्टहुड को डेवलप करेंगे ताकि परमेश्वर का एजेंडा हमारी लाइफ में पूरा हो। WISDOM के बिना हम इस लाइफ को जी नहीं सकते। जो भी ह्यूमन WISDOM में वो आपकी लाइफ में टिकेगा नहीं। प्रभु उन सब चीजों को हिला देंगे जब तक सब कुछ यीशु नाम की चट्टान पर स्टैब्लिश नहीं करेंगे। वो है गॉड की WISDOM. आमीन। और जिसको हिलने से डर लगता है वो स्टैब्लिश नहीं होगा। आपने अगर PRAYER की, प्रभु अपनी इच्छा प्रकट करिए, तो फेलियर और फ्रस्ट्रेशन तो आपकी लाइफ में आएंगे। प्रभु वो सारी ह्यूमन WISDOM, ह्यूमन तरीके आपकी लाइफ में हिला देंगे ताकि गॉडली WISDOM से आपकी लाइफ स्टैब्लिश हो जाए। तो आज कितने लोग समझना चाहते हैं आपकी PRAYER लाइफ में अटैक आपके WISDOM के सोर्स में अटैक है। आमीन। बिजनेस खड़ा मत करो, PRAYER लाइफ खड़ी कर लो। अपना घर मत बनाना, PRAYER लाइफ पहले बना लो। करियर बनाने से पहले PRAYER लाइफ बना लो, बाकी सब अपने आप बन जाएगा। आमीन। ये PRAYER लाइफ, ये प्रार्थना एक प्रिविलेज है परमेश्वर की आवाज एक्सेस करने का, परमेश्वर के माइंड को एक्सेस करने का, परमेश्वर की WISDOM को एक्सेस करने का। जब तुम प्रार्थना करोगे WISDOM जवाब देगी। प्रभु रास्ता क्या है बाहर का? जो आवाज है वही रास्ता है। तुम स्ट्रेंज सॉल्यूशन के साथ आओगे। अगर नबी से कोई बोले नबी भाई हमारी कुल्हाड़ी चली गई है पानी में, तो क्या तरीका उसको निकाल लेगा? इंसानी तरीके तो बहुत से, नबी का तरीका है कि कुल्हाड़ी अपने आप ऊपर आ जाएगी। ये तरीके दुनिया नहीं सिखा सकती। जब प्रभु जवाब देंगे वही WISDOM है, वही लाइफ है। उसके बातें, उसका इंस्ट्रक्शन एक्यूरेट है, प्रिसाइज है, एक्सीलेंट है। आमीन। इसलिए क्या बनाना है? प्रार्थना का जीवन। क्या मांगना है? समझदारी मांगनी है, प्रभु से प्रज्ञा मांगनी है। ग्रो करना है PRAYER में। आमीन। ग्रो करना है PRAYER में। PRAYER का एटमॉस्फेयर लाइफ में क्रिएट करना है। आप उस एटमॉस्फेयर को कहीं भी लेके जा सकते हो। ये है विश्वासी जीवन, ये है मसीह जीवन।
आमीन। इसको प्रैक्टिस करना है, इसमें कंसिस्टेंट रहना है। वो PRAYER आपके लाइफ के एनवायरनमेंट को सैचुरेट कर देगा। अफेक्टिव PRAYER आपको समझदार बना देगा। अफेक्टिव PRAYER आपकी लाइफ में ऐसे इंस्पिरेशंस को जन्म देगा जो ह्यूमन WISDOM नहीं दे सकती। आपकी लाइफ में क्रिएटिविटी को जन्म देगा। आप स्ट्रेंज सॉल्यूशंस लेके आएंगे। आमीन। जब प्रार्थना में जवाब मिलेगा, वही हॉलमार्क है WISDOM का। मेरे साथ कभी नहीं हुआ कि हम फास्टिंग में गए, हम खाली फास्टिंग और हमको आंसर नहीं मिला। मुझको प्रार्थना में भी मिलते हैं, लेकिन मैं एक फास्टिंग की बात बता रहा हूँ कि कभी नहीं हुआ कि हम कोई लंबी फास्टिंग गए हमको PRAYER का आंसर नहीं मिला। जो उसका इंतजार करना जानते हैं। आत्मिक जगत में आपके पास एज रहेगी अगर आप प्रेयरफुल व्यक्ति है। फिजिकल में आप फेल हो सकते हैं, स्पिरिचुअल में आप फेल नहीं होंगे। फिर आप कोड्स, सिग्नल, वो जो चाबी है WISDOM की आपके पास होगी। दरवाजा बंद आपको मतलब नहीं, आप पॉकेट से चाबी का गुच्छा निकालोगे, खोल के आगे चले जाओगे <laughs> क्योंकि प्रभु आपको समझ दी है उस डोर को कैसे एक्सेस करना है। डोर है एंट्री पॉइंट, सब लोग डोर एंट्री पॉइंट है। हर दरवाजे में खटखटाया नहीं जाता, कुछ कुछ चीजों के लिए प्रभु चाबी दे देते हैं। आमीन। अगर आपके पास चाबी है, आप उस दरवाजे को खोल के आप आगे बढ़ सकते हो। तो इन्वेस्टमेंट लाइफ को कहां करनी है? परमेश्वर से बात करने में, परमेश्वर के साथ बात करने में। हालेलुया। इसलिए की क्या है? कंसिस्टेंसी और कंटिन्यूटी। आप निरंतर प्रार्थना करेंगे, निरंतर WISDOM मांगेंगे। आमीन। आप प्रार्थना करने की आदत डालेंगे, आप डेलिबरेटली PRAYER करेंगे, आप प्लान्ड वे से PRAYER करेंगे, आप PRAYER को अपनी लाइफ की फाउंडेशन बना देंगे। आमीन। यदि किसी व्यक्ति में बुद्धि की कमी है तो क्या करे? मांगे।